एक बार की बात है, एक गांव था जहां लोग सुख और शांति से रहते थे। एक दिन अचानक गांव में आग लग गई। आग इतनी भयानक थी कि हर पल बढ़ती जा रही थी। इस आग से गांव में हाहाकार मच गया और लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर-उधर भागने लगे। सभी लोग डरे हुए थे और किसी की भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वह आग को बुझाने की कोशिश कर सके। लोग यह मान चुके थे कि आग अब नहीं बुझ सकती, इसलिए वे सभी जंगल की ओर भाग रहे थे। इस बीच एक छोटी सी चिड़िया पेड़ पर बैठकर यह सब देख रही थी। चिड़िया को समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या कर सकती है, लेकिन उसने सोचा कि कोशिश तो करनी चाहिए। उसने अपनी चोंच में थोड़ा थोड़ा पानी भरकर आग पर डालना शुरू कर दिया। चिड़िया बार बार पानी लाकर आग पर डालती रही। तभी अचानक एक बच्चे की नजर उस चिड़िया पर पड़ी। वह बच्चा दौड़ता हुआ वहां पहुंचा और चिड़िया को ध्यान से देखने लगा। धीरे धीरे सारे गांव वालों की नजर उस चिड़िया पर पड़ी। लोग हैरान थे कि इतनी सी चिड़िया अपनी चोंच में थोड़ा थोड़ा पानी लाकर आग बुझाने की कोशिश कर रही है, जबकि वे खुद अपना घर छोड़कर जंगल की ओर भाग रहे हैं। चिड़िया को देखकर गांव वालों में उत्साह बढ़ गया और वे सब मिलकर आग बुझाने की कोशिश में जुट गए। इस सब को एक कौआ ऊपर से देख रहा था। कौआ ने चिड़िया से पूछा, तू यह क्या कर रही है? तेरे पानी डालने से आग नहीं बुझ सकती। चिड़िया ने जवाब दिया, मुझे पता है कि मेरे पानी डालने से आग नहीं बुझेगी और क्या कुछ होगा यह भी मुझे नहीं पता। लेकिन जब कभी इस आग के बारे में चर्चा होगी, लोग कहेंगे कि एक चिड़िया ने भी आग बुझाने की कोशिश की थी। मैं प्रयास करने वालों में से हूं, तमाशा देखने वालों में से नहीं। यह छोटी सी कहानी हमें एक महत्वपूर्ण सीख देती है। जब तक आप प्रयास नहीं करेंगे, आप कभी नहीं जान पाएंगे कि आप क्या कर सकते हैं। अगर आपको यह कहानी पसंद आई और आप इसे औरों तक पहुंचाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। अगली बार मैं एक और प्रेरणादायक कहानी के साथ मिलूंगा। तब तक सब्र रखें, आभारी रहें और जीवन में आगे बढ़ते रहें।